फतेहाबाद की सीआईए पुलिस टीम ने गश्त के दौरान एक व्यक्ति को गिरफ्तार कर उसके कब्जे से बयासी किलो कचरा डोडा पोस्त बरामद किया है। आरोपी की पहचान जग्गी के रूप में हुई है। पुलिस ने इसके खिलाफ थाना सदर रतिया में एनडीपीएस एक्ट के तहत मामला दर्ज किया है। आरोपी को अदालत में पेश करने की कार्रवाई शुरू कर दी गई है। मामले की जानकारी देते हुए सीआईए इंचार्ज कुलदीप गढ़वाल ने बताया कि सीआईए की टीम एसआई रणजीत सिंह के नेतृत्व में गश्त कर रही थी। इस दौरान पुलिस टीम को गुप्त सूचना मिली कि उसके आधार पर पुलिस ने गांव ब्राह्मणवाला निवासी जग्गी कचरा डोडा बेचने का काम करता है और अपने घर में काफ़ी मात्रा में कचरा डोडा पोस्त रख रखा है। इस सूचना पर पुलिस ने कार्रवाई करते हुए उक्त आरोपी के घर पर दबिश दी तो व्यक्ति पुलिस को देखकर भागने लगा। पुलिस ने तत्परता से कार्रवाई करते हुए उसे काबू कर लिया और वहां बने कमरे की तलाशी ली तो उसमें रखे चार कट्टों में बयासी किलोग्राम कचरा डोडा पोस्त बरामद हुआ। पुलिस ने कचरा डोडा पोस्त को कब्जा में लेकर आरोपी के खिलाफ आगामी कार्रवाई शुरू कर दी है।
माननीय पुलिस अधीक्षक फतेहाबाद श्री सुरेंद्र सिंह भौरिया जी द्वारा नशे के विरुद्ध स्पेशल अभियान चलाया जा रहा है, जिसको दो पार्ट में अमल में लाया जा रहा है। एक तो कि लोगों को नशा के विरुद्ध जागरूक किया जा रहा है, जिसके लिए जगह अलग अलग सेमिनार आयोजित किए जा रहे हैं। दूसरा, इसके अलावा नशा तस्करों पर सख्त कार्रवाई की जा रही है। कल चौदह तारीख को स्पेशल अभियान चलाया गया था, जिसके तहत जो भी संदिग्ध नशा तस्कर थे उन पर रेड की गई थी, जिसमें सीआईए फतेहाबाद एसआई रणजीत सिंह के नेतृत्व में एक टीम रतिया गई हुई थी, जिसको सूचना मिली कि ब्राह्मणवाड़ा में जग्गी सिंह पुत्र गुरी सिंह नशे का बड़ा कारोबार कर रहा है, जिसके रेड की जाए तो नशे सहित पकड़ा जा सकता है। जिस पर टीम ने जब रेड की तो बयासी किलो डोडा पोस्त चार कट्टे मौका पर उसके घर से बरामद हुए।
कहाँ छुपा रखी थी इसने?
ये उसने अपने घर के अंदर कमरा में चारपाई के नीचे रख रखे थे।